देश का अगला राष्ट्रपति कौन होगा, इसको लेकर पक्ष और विपक्ष के बीच की जंग तेज हो चुकी है। आंकड़े भले ही द्रौपदी मुर्मू की जीत की तरफ इशारा कर रहे हों, लेकिन विपक्ष के संयुक्त उम्मीदवार Yashwant Sinha के कैंप की तरफ से दावा किया जा रहा है कि नतीजे हमारे पक्ष में होंगे। क्यों Yashwant Sinha कर रहे हैं अपनी जीत का दावा? क्या मतदान के दिन पलट जाएगी बाजी? क्या BJP की रणनीति हो जाएगी फेल? क्या सीएम Nitish Kumar भी देंगे यशवंत का साथ? नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख। आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। आज इस रिपोर्ट में जानेंगे कैसे हारी हुई बाजी को पलटेंगे Yashwant Sinha. आज हम आपको बताने वाले हैं कि Yashwant Sinha का क्या है बिहार के नालंदा से रिश्ता। भले ही नालंदा उनकी जन्मस्थली या कर्मभूमि नहीं रही हो, लेकिन यहाँ से उनका पुराना नाता है। वहीं राष्ट्रपति चुनाव में Yashwant Sinha के जीतने की उम्मीदें भी बढ़ गई हैं, क्योंकि Aam Aadmi Party ने Yashwant Sinha के समर्थन का ऐलान कर दिया है। तो अब Nitish Kumar भी देंगे यशवंत का साथ। देश के अगले राष्ट्रपति के लिए 18 जुलाई को वोटिंग होगी और 21 जुलाई को नए राष्ट्रपति के नाम की घोषणा कर दी जाएगी। एक तरफ एनडीए ने द्रौपदी मुर्मू को खड़ा किया है, तो दूसरी ओर विपक्ष ने Yashwant Sinha को अपना उम्मीदवार बनाया है। अब सभी की निगाहें वोटिंग पर टिकी हुई हैं कि कौन सी पार्टी किसका समर्थन करती है। इस बीच शनिवार को Aam Aadmi Party के सांसद संजय सिंह ने कहा है कि Aam Aadmi Party राष्ट्रपति चुनाव में Yashwant Sinha का समर्थन करेगी। संजय सिंह ने कहा कि हम द्रौपदी मुर्मू का सम्मान करते हैं, लेकिन वोट Yashwant Sinha को करेंगे। राष्ट्रपति चुनावों में सांसदों और विधायकों की कुल संख्या को मिलाकर वोट की वैल्यू निकाली जाती है। इस वक्त देश में कुल वोट वैल्यू एक लाख छियासी हजार चार सौ इकतीस है। किसी भी उम्मीदवार को राष्ट्रपति बनने के लिए पांच लाख तिरतालीस हजार दो सौ सोलह वोटों की जरूरत होती है। ताजा राजनीतिक परिस्थितियों के अनुसार एनडीए के पास इस वक्त पांच लाख तैंतीस हजार सात सौ इक्यावन वोट है, जबकि विपक्ष के खाते में अब चार लाख से ज्यादा वोट है। राष्ट्रपति चुनाव के लिए मतदान सोमवार को होगा। आप एकमात्र गैर BJP और गैर कांग्रेसी पार्टी है। आपकी दो राज्यों दिल्ली और पंजाब में सरकारें हैं। दिल्ली और पंजाब से आपके 10 राज्यसभा सांसद हैं, जिनमें 3 दिल्ली से हैं। Aam Aadmi Party के पंजाब में बानवे, दिल्ली में बासठ और गोवा में 2 विधायक हैं। Aam Aadmi Party के समर्थन के बाद विपक्ष Yashwant Sinha की जीत का दावा कर रहा है। यशवंत भी कई बार कह चुके हैं कि आंकड़े भले ही आज मेरे पक्ष में ना हो, लेकिन 18 जुलाई तक स्थितियां बदल जाएंगी, जिसके बाद 21 जुलाई को नतीजे मेरे ही पक्ष में आएंगे। अब अगर बिहार के सीएम नीतीश का साथ यशवंत को मिलता है तो बाजी विपक्ष के हाथ लग सकती है। वैसे भी Yashwant Sinha का बिहार से गहरा नाता है, इसलिए जब वो शुक्रवार को बिहार पहुंचे तो उन्होंने महागठबंधन के नेताओं से मुलाकात की और नीतीश से भी समर्थन की अपील की है। Yashwant Sinha ने कहा कि मैं बिहार की धरती पर आया हूं, मैं यहाँ का पुत्र हूं, इसलिए मेरा यहाँ अधिकार भी बनता है। मैं बिहार के सारे सांसदों, विधायकों से कहना चाहता हूं कि ये एक ऐसा मौका है कि आपको दलगत राजनीति से ऊपर उठकर अपने विवेक का इस्तेमाल करते हुए वोट देना होगा। राष्ट्रपति चुनाव में कोई व्हिप जारी नहीं होता।
पार्टियों को यह अधिकार नहीं होता कि वे विहिप लागू करें और वोट भी सीक्रेट बॉक्स में डाला जाता है। ये प्रावधान संविधान के निर्माताओं ने इसलिए किया है कि वे चाहते थे कि जनता के चुने हुए प्रतिनिधि वह इस चुनाव में अपने विवेक का इस्तेमाल करें। राष्ट्रपति चुनाव में अपने लिए सभी दलों से समर्थन मांगने बिहार पहुंचे Yashwant Sinha ने शुक्रवार को पटना में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि वो बिहार के हैं, इसलिए राज्य से समर्थन के हकदार हैं। बिहार को तो उनकी मदद करनी ही चाहिए। विपक्ष के राष्ट्रपति उम्मीदवार Yashwant Sinha ने चुनाव के मद्देनजर विपक्षी विधायकों के साथ शुक्रवार को लंबी बैठक की। इस बैठक में विपक्ष के नेता तेजस्वी यादव, तृणमूल सांसद शत्रुघ्न सिन्हा के अलावा सभी विपक्षी पार्टियों के नेता मौजूद थे। तेजस्वी यादव की आरजेडी, कांग्रेस, वामदल समेत अन्य विपक्षी दल Yashwant Sinha के समर्थन में हैं। इस मौके पर Yashwant Sinha ने कहा, मैं बिहार के सारे विधायकों, सांसदों से कहना चाहता हूं कि वे अपनी अंतरात्मा को सुने। अगर मैं राष्ट्रपति चुना जाता हूं तो राजेंद्र बाबू के राष्ट्रपति चुने जाने के 60 साल के बाद कोई बिहार से राष्ट्रपति बनेगा। मुझे पूरा विश्वास है कि अगर विधायक और सांसद अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनते हैं तो उनका वोट मुझे ही जाएगा। बिहार के मुख्यमंत्री भले ही द्रौपदी मुर्मू का समर्थन का ऐलान कर चुके हों, लेकिन उनकी ही पार्टी के कई नेता Yashwant Sinha को समर्थन देने की वकालत कर रहे हैं। ऐसे में ये कयास लग रहे हैं कि आखिरी वक्त में अगर जेडीयू के सदस्य अपनी अंतरात्मा की आवाज पर वोट देते हैं तो उनका वोट Yashwant Sinha के खाते में जा सकता है। लेकिन फिलहाल ये सिर्फ कयास हैं और इन्हीं कयासों के आधार पर Yashwant Sinha ने कहा, मैं मानता हूं कि नीतीश जी को बिहार के बारे में सोचना चाहिए। अगर उम्मीदवार बिहार से है तो वह बिहार के उम्मीदवार के पक्ष में क्यों नहीं आए? ये मुझे समझ नहीं आया। जिस दिन द्रौपदी मुर्मू के नाम की घोषणा हुई, उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक के साथ ही साथ घोषणा कर दी, चूंकि द्रौपदी मुर्मू उड़ीसा की बेटी हैं तो वे समर्थन करेंगे। जब प्रतिभा पाटिल राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार बनी तो शिवसेना ने अपने लाइन से हटकर समर्थन किया था। अगर नीतीश जी बिहार का नहीं ब्रह्मांड का सोचते हैं तो मैं नहीं जानता हूं। राष्ट्रपति चुनाव को लेकर बिहार में तैयारी तेज है। राष्ट्रपति चुनाव के लिए 18 जुलाई को वोटिंग है। चुनाव आयोग के अनुसार 18 जुलाई को राष्ट्रपति चुनाव होंगे और 21 जुलाई को देश को नए राष्ट्रपति मिल जाएंगे। 29 जून नामांकन की आखिरी तारीख थी। एनडीए की तरफ से द्रौपदी मुर्मू को प्रत्याशी बनाया गया है। वहीं दूसरी तरफ विपक्ष की ओर से Yashwant Sinha को मैदान में उतारा गया है। Yashwant Sinha 15 जुलाई को बिहार के दौरे पर थे, जबकि द्रौपदी मुर्मू बिहार का दौरा पहले ही कर चुकी थी। राष्ट्रपति चुनाव में चुने हुए प्रतिनिधि ही वोट डाल सकते हैं। विधान परिषद के सदस्यों को वोट डालने का अधिकार नहीं होता है। आबादी के हिसाब से जनप्रतिनिधियों के वोटों की कीमत तय होती है। राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा का कुल यहाँ पर इक्यासी हजार छह सौ सतासी मत बिहार के पास हैं। मौजूदा परिस्थितियों में एनडीए के पास चौवन हजार पाँच सौ चालीस मत हैं। विपक्ष के खाते में पच्चीस हजार चौबीस मत हैं। BJP अट्ठाईस हजार एक सौ नवासी, जेडीयू इक्कीस हजार नौ सौ पैंतालीस, आरजेडी पंद्रह हजार नौ सौ अस्सी, कांग्रेस चार हजार सात सौ तीन, माले के पास दो हजार छिहत्तर वोट हैं। एनडीए के राज्यों में स्थिति कमजोर है। राज्यों में कुल मिलाकर चार हजार तैंतीस विधायक हैं, जिनके पांच लाख छियालीस हजार पॉइंट्स हैं। सत्रह राज्यों में BJP की सरकार है, लेकिन नौ राज्य ऐसे हैं जहां के विधायकों के वोटों की वैल्यू तीस पॉइंट से भी कम है। विपक्ष के पास ग्यारह राज्यों में सरकार है, लेकिन आठ बड़े राज्य उनके खाते में हैं। एनडीए के पक्ष में राज्यों में कुल मिलाकर दो लाख बीस हजार नौ सौ सैंतीस पॉइंट्स हैं। एनडीए के साथ चालीस दशमलव तैंतालीस फीसदी का समर्थन है। विपक्ष के पास विधानसभाओं में तीन लाख चौबीस हजार पांच सौ नब्बे पॉइंट्स हैं। विधानसभा में विपक्ष के साथ उनसठ दशमलव सत्तावन फीसदी विधायकों का समर्थन है। राष्ट्रपति चुनाव में बिहार के कुल छप्पन सांसद हिस्सा लेंगे और विधायकों की संख्या दो सौ तैंतालीस है। वोट के लिहाज से BJP सबसे बड़ी पार्टी है, लेकिन जेडीयू की भूमिका भी अहम है। बिहार के एक विधायक की वोट वैल्यू एक सौ तिहत्तर है। इस हिसाब से देखें तो विधायकों की वोट वैल्यू बयालीस हजार उनतालीस है। राज्यसभा और लोकसभा के सांसद की वोट वैल्यू सात सौ है। बिहार में छप्पन सांसद हैं, इसलिए सांसदों की वोट वैल्यू उनतालीस हजार दो सौ है। बिहार में राष्ट्रपति चुनाव के लिए कुल इक्यासी हजार दो सौ तीस वोट हैं। वोट के लिहाज से एनडीए की स्थिति मजबूत दिख रही है। जेडीयू, BJP, हम और रालोजपा का वोट मिला दें तो कुल मिलाकर पचपन हजार तीन सौ अट्ठानवे वोट होते हैं। दूसरी तरफ महागठबंधन की बात करें तो महागठबंधन के पास कुल मिलाकर चौबीस हजार एक सौ तीस वोट हैं और इसमें अगर एआईएमआई के विधायकों का वोट जोड़ दिया जाए तो विपक्ष के पास वोटों की संख्या चौबीस हजार नौ सौ अड़सठ हो जाती है। राष्ट्रपति चुनाव 2022 अपने अंतिम पड़ाव पर है। एनडीए ने अपनी उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को जिताने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है, तो वहीं विपक्ष भी हार मानने को तैयार नहीं है। अब देखना होगा क्या वाकई जनता के चुने हुए जनप्रतिनिधि अपने विवेक के सहारे मतदान करते हैं या फिर BJP के डर के आगे नतमस्तक होते हैं, क्योंकि अब Yashwant Sinha की जीत सांसदों और विधायकों के विवेक पर निर्भर है। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए db live. नमस्कार।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।